नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूं कि अभी अभी जो है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस आया है, जिसके बारे में आपको बताऊंगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं, ये मैंने नोटिस जो है वो पीडीएफ को मैंने डाउनलोड कर लिया और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है government of India ministry of railways railway recruitment board की तरफ से ये नोटिस है। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि recruitment for non technical popular category यानी N T P C C N number zero one slash two hundred nineteen is exactly as per rules. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जिस तरह से रूल बनाया गया था कैंडिडेट को सिलेक्ट करने का, उसी हिसाब से एनटीपीसी का जो है यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है कैंडिडेट्स का। और यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी देख सकते हैं पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी कुछ पोस्ट बढ़ा था। और यहाँ पे बताया गया दूसरा नंबर पे graduates are eligible for all vacancies, जिसमें कहा जा रहा है कि जो ग्रेजुएट कैंडिडेट होंगे वो एलिजिबल होंगे सभी वैकेंसीज के लिए, ten plus two eligible for ten thousand six hundred three vacancies, ठीक है। और यहाँ पे अगला कहा जा रहा है कि graduates have posted for ten plus two categories also. और यहाँ पे कहा जा रहा है कि ग्रेजुएट जो है वो टेन प्लस टू के जो पोस्ट है उसमें भी उन्हें चुना गया है। Legally we can not bar any candidates from opting for more than one category of post. यहाँ पे कहा गया है कि यहाँ पे ही तो बड़ी बात कहा गया है कि लीगली मतलब कानून के अनुसार we can not bar any candidate, हम लोग किसी भी कैंडिडेट को रोक नहीं सकते from opting for one then more than one category of post. यहाँ पे कहा जा रहा है किसी भी कैंडिडेट को वो uh, एक से ज़्यादा कैटेगरी के पोस्ट के लिए वो रोक नहीं सकते, वो हर कैटेगरी के लिए एलिजिबल है, ये इनका कहना है। यानी जिसमें एनटीपीसी में जो अलग अलग पोस्ट है हर पोस्ट के लिए वो एलिजिबल हैं और इस पर वो अप्लाई कर सकते हैं और उस पर वो दो तीन से चार बार या चार से पाँच बार एग्ज़ाम दे सकते हैं। यहीं पे तो यहीं पे तो सबसे इन्होंने ये नियम जो बनाया ये सबसे घटिया नियम बनाया है कि आप एक कैंडिडेट को आप पाँच पाँच बार क्यों एग्ज़ाम लेंगे। ऐसे ही तो आप ट्वेंटी टाइम्स अगर चार अगर चार अगर लड़के देते हैं तो ट्वेंटी टाइम्स आप समझ सकते हैं कि चार लड़के में ही हो जा रहा है। तो ये नियम काफ़ी ख़राब है, रिजल्ट को उन्हें दोबारा इसे रद्द करके दोबारा जो है रिवाइज रिजल्ट जारी करना चाहिए ताकि कट ऑफ कम जाए और बाकी जो जो सेलेक्ट नहीं हुए हैं कैंडिडेट, जो अच्छा जिनका प्रदर्शन अच्छा रहा है लेकिन वो सेलेक्ट नहीं हुए, उनका सिलेक्शन हो पाए, तो इन्हें दोबारा जो है रिवाइज रिजल्ट निकालना ही होगा। आगे देखिए यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, we have selected twenty times the vacancies in each level exactly as per the examination rules and notice. यहाँ पे कहा जा रहा है कि वो कह रहे हैं कि हम लोगों ने ट्वेंटी टाइम्स यानी बीस गुना वैकेंसीज जो है प्रत्येक लेवल में ले लिया है as per the examination rules, जैसा कि परीक्षा के रूल्स हैं और नोटिस जो निकला था।
तो इस अनुसार अगर कहें तो आप अगर पाँच लड़के को चार लड़के को अगर पाँच पाँच एग्ज़ाम में बैठाएँगे तो पाँच पाँच लड़के को अगर आप चार चार बार एक ही एग्ज़ाम में बैठाएँगे तो चार पाँच बीस, ऐसा तो आपका हो ही जा रहा है बीस टाइम। तो ऐसा करने से बिल्कुल भी काम नहीं चलेगा। एक बच्चा के लिए एक एक बार रिजल्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक बच्चा चार चार एग्ज़ाम में बैठेगा, ये बिल्कुल गलत है। इसी के कारण जो है बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो उनसे अच्छे अच्छे कैंडिडेट हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, जिनका कम नंबर है नॉर्मलाइज होकर बीस नंबर हो गया और उनका सिलेक्शन हुआ है, लेकिन जिनका ज़्यादा नंबर उनका नॉर्मलाइज में कम नंबर मिला है। ये बहुत ही घटिया रूल है railway का, इसको बदलना चाहिए और दोबारा जो है इसका रिवाइज रिजल्ट जारी करना ही चाहिए। आगे देखिए यहाँ क्या कहा जा रहा है। आगे कहा जा रहा है below table shows the exact number of short listed candidates for each level. तो यहाँ पे जो नीचे जो टेबल दिया गया उनमें एग्जैक्ट नंबर बताया गया है जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं और कितने हुए। तो यहाँ पे देख सकते हैं पे लेवल सेवन सी पी सी के अगर टू देखें, थ्री देखें, फोर देखें, फाइव सिक्स देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं पे लेवल टू के लिए जो है सेवन सी पी सी के अनुसार जो है नंबर ऑफ नोटिफाइड वैकेंसीज इसमें जो था टू के लिए था टोटल पाँच हज़ार छः सौ तिरसठ वैकेंसी, जिसमें से कैंडिडेट को जो सेलेक्ट किया गया वो आप देख सकते हैं कि number of candidate short listed एक लाख तेरह हज़ार तीन सौ एक को सेलेक्ट किया गया और यहाँ पे बता दिया गया बीस टाइम। तो ये बीस टाइम तो होना ही है क्योंकि आपने एक एक बच्चा का आपने चार चार जगह पाँच पाँच जगह सिलेक्शन किया हुआ है, चार चार बार वो एग्जाम देंगे। फिर तीन के लिए देख ले pay level of seven C P C three के लिए देखिए तो total number of notified vacancy था चार हज़ार नौ सौ चालीस, जिसमें से शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं अंठानवे हज़ार आठ सौ तैंतीस, है ना। उसी के अनुसार देखें कि यहाँ भी बता दिया गया कि बीस टाइम इन्होंने कैंडिडेट्स को ले लिया। फिर देखें पे लेवल चार के लिए देखें तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी देखें तो एक सौ इकसठ था, जिसमें से यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड में तीन हज़ार दो सौ तेईस और बीस टाइम यहाँ यहाँ पे लिया गया, ये कहा जा रहा है। पाँचवा में देखें पे लेवल पाँच में तो सत्रह हज़ार तीन सौ तिरानवे इसमें टोटल वैकेंसी था, जिसमें से टोटल शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है तीन लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ छिहत्तर और यहाँ पे भी कहा गया कि बीस गुना इन्होंने लगभग लगभग ले लिया है। और एक देखें तो पे लेवल सिक्स के लिए अगर देखें, पे लेवल सिक्स के लिए अगर देखा जाए तो यहाँ पे total number of notified vacancy में था सात हज़ार एक सौ चौबीस वैकेंसी था, जिसमें से शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है सी बी टी टू के लिए one lakh forty two thousand four hundred thirteen, यहाँ भी कहा गया बीस टाइम्स ले लिया। इसी तरह से इन्होंने कह दिया है कि टोटल जो है हमारा वैकेंसी पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी है और उसके अनुसार उन्होंने बीस टाइम्स का सात लाख लगभग लगभग सात लाख पाँच हज़ार चार सौ छियालीस कैंडिडेट्स को शॉर्ट लिस्टेड किया है सी बी टी टू के लिए और यहाँ पे बता दिया है कि बीस गुना इन्होंने कैंडिडेट को ले लिया है। तो ये जो चेयरपर्सन के द्वारा जो ये railway रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा जो ये जो नोटिस निकाले गया है बहुत ही घटिया नोटिस है, ठीक है। उन्हें दोबारा रिवाइज रिजल्ट जारी करना चाहिए। देख सकते हैं बीस जनवरी दो हज़ार बाईस की डेट में ये जारी किया गया है, तो इसे दोबारा उन्हें वापस लेना चाहिए और दोबारा रिवाइज रिजल्ट जारी करना ही चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। हम लोग जो अभी ट्विटर कैंपेन चला रहे हैं इसे बिल्कुल जारी रखिए, रुकना नहीं है, झुकना नहीं। और साथ ही मैं बता दूं, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।
ताकि आने वाले जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएं उसकी जानकारी मिल सके। साथ ही मैं बता दूं, SSC, BANKING और अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए टॉप हंड्रेड इंग्लिश करा रहा हूं, अगर नहीं देखें तो देख ले, पहला वीडियो डाल दिया है, अगला वीडियो जल्द ही आएगा। और साथ ही टॉप हंड्रेड जीके का दस वीडियो करा रखा है, यानी टोटल एक हज़ार क्वेश्चन का जीके करा रखा है, उसे भी देख लें, जो आपके SSC और railway के एग्जाम्स और अन्य किसी भी स्टेट लेवल के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काम आएंगे। ठीक है, यहीं पे अपने वीडियो को समाप्त करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।